फर्स्ट बाइट की खबरे लगतार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं आज कोई खास खबर नहीं लेकिन जो बात हम करेंगे वो बहुत खास है शुरू में आपको वो सकता है कि थोड़ा इंटरेस्ट कम आए लेकिन बात में जब दिमाग तक बात पहुँचेगी तो समझ में आएगा कि आज कल क्यों हमारे चेहरे उदासीन, मन, शांत और दिल भारी-भारी महसूस करता है इसकी साफ सीथी वज़ा है सोशल मीडिया अब सोशल मीडिया हमारे जिंदगियों पर क्या प्रभाव डाल रहा है उसकी खबर सभी को है लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि सोशल मीडिया दूर दरास कि हमारे दोस्तों और रिष्टेदारों से हमें जोडने के लिए बनाया गया था लेकिन अब वो जोड तो रहा है लेकिन हम खुद में अकेले होते जा रहे हैं आपके फोन में इंस्टरग्राम, वाट्साइप, फेस्बुक और स्नाप्चर जैसी आप ज़रूर होंगी आप इनसे दूर नहीं रहते होंगे सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा आक्टिव रहने वाले लोग वास्तव में अंदर से सबसे ज्यादा अकेला महसूस करते हैं इसको प्रूफ करने के लिए आपको बता दें कि पिट्सबर्ग यूनिवसिटी के एक मनोव वज्यानिक ने एक रिपोर्ट के बारे में बताया है उसके मताबिक हर दिन दो घंटे से ज्यादा सोशल मीडिया के इस्तेमाल करने वाली जो लोग हैं वो सामाजिक रूप से ज्यादा अकेला पन महसूस करते हैं तो ज्यादा लोगों से मिलने से कतराते भी हैं उन्हें अपनी कमपनी सही लगती है इसका मतलब यह नहीं कि वो बहुत खुश हैं सचरी है कि वो अकेला महसूस करते हैं वग्यानिकों ने इस बात का दावा किया है कि सोचल मीडिया के जरीये लोगों को हमेशा इस बात का पता चलता रहता है कि दूसरे अपने लाइफ किस तरीके से इंजॉय कर रहे हैं, कौन कहां घूम रहा है, किस तरह का जीवन लोग व्यतीत कर रहे हैं और ये देखने के बाद लोगों की दिमाग पर नेगेटिव एंपाक्ट परता है, आप खुद को कूसने शुरू कर देते हैं, आपको लगता है कि दुनिया में सभी की लाइफ बहुत जादा स्वार्टेड है, बस आप ही हैं जो अपने जीवन के दलदल में पसे हुए हैं रिसर्च के दौरान इंस्टरग्राम, स्नाप्टट और वाट्सअप जैसी सोशल नेट्वरकिंग साइट का अध्यन किया गया, हाला कि फिट्सबग उनिवसिटी की प्रोफेसर एलिजबेट मिलर का कहना है, कि ये कहा नहीं जा सकता कि पहले क्या शुरू हुआ, सामाजिक करते थे, उन्होंने सोशल मीडिया यूज किया, और उसके बाद वो सोशल मीडिया से इतने ज्यादा अडिक्टेड हो गए, कि वो सोसाइटी से अपने आपको दूर लखने लगे, और समाज से उनका कटाव होता चला गया, तो अभी कहना गलत नहीं होगा, कि ये मुद्द सोशल मीडिया का इस्तमाल करें, हो सके तो दोस्तों, रुष्टिदारों या फिर परिवार के से आथ, ज्यादा से ज्यादा समय बिताएं, ताकि आपको अकेला महसूस ना हो, तो फिलाल के लिए इतना ही जासत दीजिए, फर्स बाइट की तरफ से एक खास पेशकर्ष, इ झाल के लिए एको अटेशल के लिए, इसक्री के लिए पास पेशकर्ष, जिए है कि आपको अक्ते ही, तो दोस्त। यच्जिए अच्छिए, झाल के इस याल के लिए खास, पोईजिए, जए लिए फिलाके जवस्तों एके रिए.